स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो Future Friday में। आज हम लोग बात करेंगे मिथ ऑफ Overpopulation, क्योंकि आजकल आप लोग दोनों चीज़ सुन रहे होंगे, Overpopulation का भी हुला लाला सुन रहे होंगे, फिर Population Collapse भी सुन रहे होंगे। तो मैं इसको क्लैरिफाई कर देना चाहता हूँ। तो बात करते हैं Overpopulation है क्या, मतलब ये आइडिया कहाँ से आ गया एक Overpopulation. तो बात समझिए, ये बुगी मैन है, यानी कि हुलुलुलु है, ये हमारे भूतकाल की महाबेवकूफ़ी है जो टपकने का नाम ही नहीं ले रही है। तो यही समझिए। और ऐसा क्यों है कि हमें, मतलब हम लोग क्योंकि हज़ारों साल से जिंदा हैं, तो एकाएक ये ताज़ा वायरस कहाँ से घुस गया। बात ये समझिए कि हमारे पास कभी डेटा ही नहीं था कि ज़िंदगी अच्छी हो सकती है, यानी कि हमारे पास इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से लाइफ में जो चेंजेस आई ये पहले हुए ही नहीं थे, तो किसी के पास डेटा नहीं था कि इसका कैसा रिएक्शन होगा। तो यहाँ पे समझिए, इसको सिंप्लीफाई करते हैं कि होता क्या है। अगर एकाएक आप एक कंट्री लेते हैं जो एग्रीकल्चर कल्चर पे है, यानी कि मेनली एग्रीकल्चर पे चाहे उसे इंडस्ट्रियल कंट्री में कन्वर्ट करते हैं, तो क्या-क्या असर आता है, मतलब जो क्वालिटी ऑफ लाइफ बढ़ती है उससे असर क्या होता है। तो उससे असर को जनरली कैलकुलेट करने के लिए चार फेजेस से पॉपुलेशन गुजरता है। पहला स्टेज होता है पुअर, यानी कि जहाँ से सबकी गाड़ी स्टार्ट की। ये ऐसी बात नहीं कि यूरोप में नहीं था, यूरोप भी महापुअर था। तो वहाँ पे होता क्या था, मोर किड्स मोर डेथ्स, यानी कि आप पिरामिड देखें तो पिरामिड ऐसे कर्व देता था। और हमेशा बोलता हूँ कि कभी भी पॉपुलेशन को समझने के लिए पॉपुलेशन नंबर पे ध्यान मत दें। आपको बोलते हैं ये नंबर है, उसका कोई मतलब नहीं है। आप आराम से बहुत बड़ा नंबर हो सकता है चाइना जैसा, और पता चल रहा है कि आप टैं हो रहे हो, मतलब सीधे ऊपर जा रहे हो। इसीलिए हमेशा पॉपुलेशन पिरामिड पे ध्यान दें। ये पिरामिड में दो चीज़ होता है, पहला लेफ्ट और राइट साइड होता है, एक साइड में आदमी होता है, एक साइड में औरत होते हैं। और अगर इन दोनों का बैलेंस नहीं है, मतलब कि एक साइड में दिख रहा है बहुत ज़्यादा कम है, एक साइड में बहुत ज़्यादा है, वो अनबैलेंस सेक्स रेशियो है, यानी कि तबाही मचने वाली है। ऐसा कैसे होता है? जैसे कि इंडिया में भ्रूण हत्या हुआ, चाइना में जो वन चाइल्ड पॉलिसी लगाया गया, और फिर आपका रशिया में जैसे ये जो ज़बरदस्ती का ये बार बार वॉर स्टार्ट कर दे रहे हैं, बहुत ज़्यादा मेल पॉपुलेशन, मतलब उनका मेल पॉपुलेशन देखेंगे तो लिटरली एक पूरा स्लाइस गायब है, पूरा मतलब फीमेल ओवर है वहाँ पे। मरने के लिए तो आदमी ही भेजते हैं ना, तो वही समझिए। अब इसके शेप को देख के आप बहुत सारा चीज़ समझ सकते हैं कि अगर ये कर्व दिख रहा है तो यानी कि बर्थ बहुत हो रहा है, डेथ भी बहुत हो रहा है। ये कहता है फर्स्ट फेज, यानी कि अभी आप नाइजीरिया में जाएंगे तो क्या दिखेगा आपको, यही दिखेगा मोर किड्स मोर डेथ्स। यानी कि पहले हर देश में, ऐसी बात नहीं कि वो इंडिया में होता था, जैसे कि हम लोग कहते हैं ना इंडिया में तो छः सात बच्चे कॉमन बात थी, ये सब जगह था, पूरी दुनिया में ये कॉमन बात था। अभी भी बहुत सारे कंट्री हैं जैसे सब सहारन अफ्रीका में, जहाँ पे आठ तक का एवरेज है, एवरेज आठ है। तो वैसा क्यों है? तो बात है कि वैसा पहले भी था, तो पॉपुलेशन क्यों नहीं था पहले? क्योंकि more kids plus more death stage में थे, यानी कि बच्चे आप पाँच छः आपको करना ज़रूरी था, तब चांसेस थे कि दो या तीन बच के निकल पाएंगे अडल्ट लाइफ तक। ये समझना बहुत ज़रूरी है। बर्थ रेट और डेथ रेट बहुत ज़्यादा हाई था, और दोनों का हाई रहना ज़रूरी था, क्योंकि मान लीजिए उस टाइम में सब लोग ट्राई करते कि यार you know birth rate कम करते हैं, एक्सटिंक्ट हो जाते हैं, खत्म खत्म सर, सीधे खत्म, टिकट कट जाता। और इसीलिए पहले टाइम में कभी किसी को पॉपुलेशन के बारे में सोचना ही नहीं पड़ता था। बर्थ बहुत होता था, ये कॉमन चीज़ था, लेकिन लोग को आदत थी कि हाँ भाई पाँच छः बच्चे रहेंगे, उसमें से कुछ बच्चे रह टिकेंगे, लाइफ that's life.
तो इसके बाद आता है ग्रोथ फेज। ग्रोथ फेज में क्या होता है कि बच्चे तो आपके अभी भी पिछले फेज के हिसाब से हो रहे हैं। ये इंडिया में जब वैक्सीनेशन स्टार्ट हुआ था तो ये फेज आया कि बच्चे तो अभी भी होते हैं, लेकिन डेथ थोड़ा घटने लगा, यानी कि पोलियो, चिकनगुनिया, पॉक्स, बहुत सारे जो डिजीज़ है उस सब पे थोड़ा ब्रेक लगा है। लिविंग कंडीशन थोड़ा सा इंप्रूव हुआ, जहाँ पे आपका सैनिटेशन सब इंप्रूव हुआ, उससे बहुत फर्क पड़ा। ऐसे समझ धीरे धीरे बहुत सारे चीज़ें हुए, तो डेथ रेट जो है थोड़ा सा कम हो गया। ये हुआ ग्रोथ फेज। तो इससे अब आपका प्योर ट्रायंगल बन रहा है, ऐसे कर्व ट्रायंगल की जगह पे प्योर ट्रायंगल बन रहा है। प्योर ट्रायंगल का मतलब है कि अब आपका पॉपुलेशन एक्सप्लोड करेगा। इसी टाइम में आप आराम से, मतलब भारत जैसे केसेस में आप ले लीजिए, कहा जाता है रफली कि 33 करोड़ से लेकर 50 करोड़ के आसपास की आबादी थी इंडिपेंडेंस के टाइम में। 1.5 बिलियन तक कहाँ से कूद गया? बात वही था कि डेथ रेट जो था धड़धड़ा के घट गया। आपका बेटर मेल्ट ये सब मेडिकल technology से, वैक्सीनेशन से, बहुत सारा चीज़ एक साथ सुधारे तो धड़धड़ा के डेथ को हम लोग कम कर दिया। अब उसके बाद आता है स्टेबिलिटी वाला फेज़ की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। स्टेबिलिटी वाला फेज़ होता है कि जहाँ पे लोगों को समझ में आने लगता है कि ज़रूरी नहीं है पाँच छः, you know, ज़रूरी नहीं है पाँच छः, हम लोग के अगर चार पाँच करते हैं तो चार पाँच में चार पाँच निपट ही जाएंगे, मतलब वो एडल्ट तक पहुँच ही जाएंगे। तो ये होता है और कम। अब ये पहली बार होता है जब आपका किड्स का रेट कम होता है, लेकिन आप छः सात से तीन चार तक आते हो, दो पे नहीं आते हो, तीन चार तक आते हो, और डेथ रेट अभी भी आप घटाते जा रहे हो। अब लोगों का बेटर मेडिकल केयर हो रहा है, वो लंबे टाइम तक जी रहे हैं। तो ये स्टेबिलिटी फेज में आपको सबसे ज़्यादा दिखता है पॉपुलेशन कि भैया बम बम मात्रम बढ़ रहा है। इसके बाद आता है फाइनल फेज। फाइनल फेज में आपका दोबारा वही होता है जो आपका पुअर फेज में हुआ था। यहाँ पे बर्थ और डेथ इक्विलिब्रियम पे पहुंच जाता है। स्टार्टिंग में भी वही था कि बर्थ और आ, मतलब डेथ रेट इक्विलिब्रियम में था, भले ज़्यादा हो रहा था, केओस ज़्यादा था, लेकिन घूम फिर के था क्या, वही था कि बर्थ और डेथ बैलेंस है। फाइनल आप कहाँ पहुँचते हो? फिर से वहीं पहुँचते हो जहाँ पे आपका बर्थ और आ, ये समझ लीजिए डेथ जो है बैलेंस आ जाता है, इक्विलिब्रियम। मतलब समझ लीजिए हम लोग सैचुरेट कर लिए, चिल मार लिए कि हो गया भाई, इससे ना ज़्यादा की ज़रूरत है। और इसमें ऑब्वियसली बहुत सारा डेवलपमेंट भी है कि बर्थ कंट्रोल का भी डेवलपमेंट काफ़ी मायने रखता है। तो ये चार स्टेज है। अब ये बात समझना बहुत ज़रूरी है, दुनिया में 200 देश हैं और बहुत सारे देशों पे ये मेथड लगाया कि वो पुअर थे, वर्ल्ड ट्रेड से कटे हुए थे, लेकिन बाद में जब उनका ट्रेड बॉर्डर खोला गया, घुसे उसमें धड़धड़ा के मतलब उनका सारा हुआ। जैसे कि बांग्लादेश को कहा जाता है सबसे फास्टेस्ट स्पीड से वो ये चार स्टेज कूदा है, ऑलमोस्ट बीस साल में ये ढप्पा वन स्टेज से स्टेज फोर कूद गया। स्टेज फाइव इसमें इसलिए दिखाया जाए, स्टेज फाइव उम्मीद था लोगों का कि जब ये होता है स्टेज फोर तो स्टेज फोर में सबसे ज़्यादा टेक्नोलॉजिकल ग्रोथ होता है, क्योंकि सबसे ज़्यादा फेथ होता है कि आप रहोगे, चेंज उतना कम हो जाता है और फेथ बढ़ जाता है। फेथ बढ़ने में लोग रिसर्च करते हैं लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट्स पे। लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट से ये होता है कि हमारा आगे का कैपेसिटी बढ़ता है, फिर से फिर से ये वन टू थ्री जाते हैं। ऑब्वियसली डेथ उस टाइम कम रहता है तो वो फाइनल ग्रोथ होता है। जैसे कि अगर धरती के केस में कहें तो आइडियली ये होता कि फोर्थ स्टेज पे हम लोग अभी होते, अभी से हम लोग फिफ्थ स्टेज की तरफ जा रहे होते और इससे एक पुश बनता कि चांद में जाओ, मार्स में जाओ, प्लैनेट मतलब जो है ना कि धरती एक क्रेडल के तौर पे देखो, इस क्रेडल से बाहर निकलो, वो होता फिफ्थ स्टेज पे, वो नहीं हुआ हम लोग के साथ। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि इसीलिए पॉपुलेशन आपको ऐसा ऊट पटांग दिखेगा कि, और इसीलिए कभी भी नंबर पे ध्यान नहीं होगा, बोला ये पॉपुलेशन है ना, पॉपुलेशन पिरामिड देखिए, वो पिरामिड को समझिए और उससे आपको आधा से ज़्यादा चीज़ क्लियर हो जाएगा। और ये समझिए हर कंट्री से गुजरता है। यूरोप के पास ये बस बेनिफिट हो गया कि वो पहले गुजर लिए, अराउंड 1800 में, मॉडर्न टाइम में बात कर रहा हूँ, वो 1800 में ये सबसे निपट लिए थे।
और जित उनके हिसाब से देखें तो वो सबसे धीमे थे, मतलब कि वो घुसे धीरे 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 किए। अब तो मतलब जितने नए कंट्री घुस रहे हैं धड़ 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 करके निपटा ले रहे हैं, हर कंट्री ये फटाक से कर ले रहा है, ठीक है। ये हो गया आपका बेस पॉपुलेशन में होता क्या है, ठीक है। अब आते हैं रियल इंसानियत को समझते हैं। इंसानियत में हर इंसान के पास तीन फेज़ होता है। अब मैं इसको मैथमेटिकली सिंप्लीफाई करता हूँ ना, लेकिन हौच-पौच आप करने का कर सकते हो। जैसे किड लेयर होता है जीरो टू थर्टी, यानी कि यहाँ पे आप सबसे ज़्यादा डिपेंडेंट है। अभी आप अपना वजन पुल नहीं कर सकते, मतलब कहोगे कि अ, मतलब बीस इक्कीस तक आपको जॉब लग जाता है। बात है कि आपको भी पता है, आप तीस पहुँचोगे आपको पता चलेगा भैया तो मैं तो मूर्ख था। किसी से भी पूछिए सब यही बोलेगा भाई मैं तो मूर्ख था, सबके साथ होता है। और उस टाइम में आप जनरली चांसेस होगा कि आप बिलो इनकम टैक्स ब्रैकेट में हो, सबके साथ होता है ये नॉर्मल। इसीलिए बस मैंने सिंप्लीफाई करने के लिए जीरो टू थर्टी को रख दिया किड फेज, यानी कि यहाँ पे आप सबसे ज़्यादा डिपेंडेंसी में हो। और ऑब्वियसली जीरो टू टेन तो गिनना ही नहीं है, टेन टू ट्वेंटी में थोड़ा मोड़ा होता है, और फिर ट्वेंटी टू थर्टी में फाइनेंशियली लेवल पे चलते हो, ठीक है। फिर आता है एडल्ट लाइफ, ये होता है मेन हष्ट पुष्ट तंदुरुस्त काम, मतलब मेजोरिटी ऑफ आपकी ज़िंदगी में जो होना है वो थर्टी टू सिक्सटी बना। यहीं पे आप घर बनाएंगे, यहीं पे आप अपने बच्चों को पाल पोस के बड़ा करेंगे, यहीं पे आप टैक्स भरेंगे, पूरा जो दुनिया चल रहा है वो अडल्ट फेज में लोग चला रहे हैं। ये हुआ थर्टी टू सिक्सटी। फिर होता है ओल्ड लाइफ सिक्सटी प्लस। अब यहाँ पे ये समझना बहुत ज़रूरी है कि ये पहली बार हो रहा है कि सिक्सटी प्लस बहुत ज़्यादा लंबा खींच रहे हैं, क्योंकि ये ज़रूर था कि हर देश का आप देखें रॉयल्स जो होते थे, राजा महाराजा, उनके पास क्योंकि हर चीज़ बेटर रहता था तो वो हमेशा टिकते थे। लेकिन आम पब्लिक का हेल्थ बहुत ख़राब होता था, यानी फिफ्टी ओल्ड एज माना जाता था। मुझे भी नहीं पता था कि फिफ्टी ओल्ड एज था, यानी कि इंडिया की आज़ादी के टाइम में अगर आप पचास साल के रहते लोग बोलते भाई तो लंबा चल गया पचास। और मैं जानता हूँ मेरी दादी उदी सबको जो मतलब ninety five, ninety six, ninety seven तक टिकी। तो ये समझना चाहिए कि अब ओल्ड जो है सिक्सटी टू नाइन्टी हो गया है, और ये एवरेज की बात कर रहा हूँ, यानी कि आप नाइन्टी तक आराम से जा सकते हैं। थोड़ा टाइम लगता है, जो सेंसस किया जाता है उसमें कैलकुलेट होने में थोड़ा टाइम लगता है, मतलब इसलिए बोला ये पिरामिड समझना जरूरी है, इसमें टाइम भी है एक चीज़। तो ये हुआ तीन फेज, ठीक है। इसमें आप दो में डिपेंडेंट हो और सारा काम पूरी दुनिया का करता धरता होता है अडल्ट फेज, ठीक है, ये समझिए। और यहाँ पे अब एक कड़ुआ बात आता है, काफ़ी लोग कहते हैं कि क्या होगा अगर हम ओल्ड को टैग कर दें। बात है कि ओल्ड तो आप ही हो ना सर। जैसे चाइना यानी कि सीसीपी, मैं एकदम क्लियर कर, मुझे लोगों से दिक्कत दुश्मनी नहीं होती, सरकार से होती है। सीसीपी जो था वो उन्होंने वाइल्ड चाइल्ड पॉलिसी लगाया और लोगों का आया भैया हमें कौन संभालेगा, ठीक है, क्योंकि बूढ़े तो होंगे ना वो, उनको कौन संभालेगा। तो सीसीपी ने बोला कि भैया हम संभालेंगे। तो शुरू शुरू में काफ़ी सारा पॉलिसी लगा ताकि जवान को बूढ़ों से अलग कर दिया, ठीक है, कि जवान सब अपना चले गए शहर सब में, बूढ़े लोग को गाँव में रख दिया, उनका केयर होम बना दिया, ये सब कर दिया, हुलू लुलू कर दिया, अभी प्यार से उनका सारा का पैसा काट दिया। अब ये लोग को आदत नहीं है कि भैया बूढ़ों को संभालना होता है, सब शहरी लाइफ में फंसे हुए हैं, तो फंस गए। और उसके बाद अब टैंकर, इसीलिए वो जो पेंडेमिक जो हुआ उनके लिए आयरॉनिकली बहुत अच्छा हुआ, क्योंकि आ, मतलब सिक्सटी प्लस जो उनका इसे बोल रहे हैं एजिंग पॉपुलेशन है चाइना, वो उतना बड़ा एजिंग पॉपुलेशन उस करते क्या, मतलब सीधे तो आप ठैं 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 नहीं कर सकते थे ना, तो ये पेंडेमिक समझ ली उनके लिए तो डिज़ायरेबल हो गया।
तो ये बहुत एक कड़वा फेज होता है कि अगर आप इसके बाद का ध्यान नहीं रखते हैं तो करेंगे क्या, क्योंकि आप, आपकी बॉडी जवाब दे देगी। अब बोलेंगे मॉडर्न technology नहीं सर, आपका दिमाग भी थक जाता है, क्योंकि आपको एक चीज़ हम करने बोल दें कि तीस से साठ तक, तीस साल की बात कर रहे हैं हम, तीस साल की बात कर रहे हैं, आप एक चीज़ कर रहे हो, कब तक आपका दिमाग संभाल पाएगा, कब तक आपका दिमाग बोलेगा भाई यही, क्योंकि वो समझिए जीता हुआ नर्क में आप नहीं रहना चाहोगे। हर का होता है कि भैया जवान हुए हैं, हमको मौका देना चाहिए, हमको मौका देना, मौका मिलता है, मौका में खटते हैं करते हैं, फिर उसका होता है रिटायर कर भाई, रिलैक्स करो। और अगर आप वो नहीं करते तो भैया जवान क्या करेंगे, क्योंकि फिर समझ एडल्ट अगर आप सिक्सटी को खींचने लगते हो, एडल्ट लटक जाते हैं कि भैया अब मेरे को कहाँ से मिलेगा। जैसे मान लीजिए आप सिक्सटी के बाद रिटायर नहीं कर रहे, अब उनके पास जितना जॉब एक्सपीरियंस है आप कहाँ से बढ़ोगे उनसे, समझने वाली बात होती है। तो इसलिए इसमें ओल्ड लोगों के बारे में भी सोचना होता है, ऐसे बस छोड़ दो उनको या उनके बारे में कैलकुलेट नहीं करो अपने इक्वेशन में, बहुत खतरनाक साबित होगा। तो ये हुआ पॉपुलेशन का मेन, और इसीलिए बोलता हूँ ये मिथ है, रियल नहीं है Overpopulation. अब आते हैं इसका डेटा में कि तो Overpopulation में हो क्या गया। हुआ Overreaction, यानी कि आ, बहुत सारे गंदे लोग, यानी कि सही में गंदे लोग, और बहुत सारे मिसगाइडेड पीपल, जैसे आपका ये समझ लीजिए बिल गेट्स हो जाए, मतलब मिसगाइडेड लोग वो हुए जो करना अच्छा चाहते थे लेकिन उन्हें समझ नहीं थी, और बुरे लोग जो सही में बुरे थे। तो ये सब समझिए ना कि इन्होंने क्या किया, इस आइडिया को लिया। ये आइडिया जनरली कहा जाता है सबसे पहली बार भूत, ये भूत प्रेत चढ़ा था दुनिया को 1800 में, एक किसी फ्रेंच वालों को पकड़ लिया था या ब्रिटिश वालों को पकड़ा था, ये भूत उसने लिख दिया कि तबाह हो जाएगा दुनिया। इट्स लाइक क्या फूक के ये बोल दिए कि तबाह हो जाएगा दुनिया, क्या कौन डेटा है जो ये कहता है कि दुनिया तबाह हो जाएगा? क्योंकि ये है रफली, रफली बता रहे हैं कि 1927 में 2 बिलियन था। उस टाइम आप किसी को बोलते कि हम 4 बिलियन को खाना खिलाएंगे, लोग बोलते भाई क्या फूक रहे हो, लेकिन वो 4 बिलियन तो हम लोग 1974 में ही क्रॉस कर गए। उस टाइम आप किसी को बोलते कि हम लोग 5 बिलियन खिलाएंगे, बोलते नहीं दुनिया में उतना पानी नहीं है, दुनिया में उतना खाना नहीं है, आज हम लोग 7 बिलियन है, उससे भी ऊपर छू सकते हैं। तो ये डेटा कहना कि पॉपुलेशन हम लोग नहीं समझते, ये महामूर्खता था। और यही बोल रहा हूँ कि ये भूतकाल का मूर्खता है, क्योंकि जो भी ये सब तो रिसेंट हुआ है ना, मतलब कि लोग जिंदा हैं जो 1960 से अवेयर हैं और उन आबादी बढ़ते हुए देखा, और उस टाइम भी सब लोग रोते थे अरे क्या होगा क्या होगा क्या होगा, ओह सॉल्व कर लिया, ओह इंसानियत के पास ये है बुद्धि, 1.5 किलो का बुद्धि है भाई, यूज कर लेते हैं, सॉल्व कर लेते हैं प्रॉब्लम। तो ये समझने वाली बात वही थे। और ये जो बुरे लोग थे और मिसगाइडेड लोग थे, इन्होंने मतलब ये कर लिया कि हम पूरी दुनिया का कष्ट जो है, पूरी दुनिया में जो भी कष्ट है, आपको जो कष्ट लेना है उस कष्ट को लीजिए। वो कष्ट क्यों है? पॉपुलेशन। हर समस्या का एक समाधान पॉपुलेशन। क्यों है भैया? पॉपुलेशन। पढ़ाई क्यों नहीं हो रहा? पॉपुलेशन। ये क्यों हो रहा है? पॉपुलेशन। हर चीज़ का कहते हैं ना, रामबाण बना दी कि भाई पॉपुलेशन। और इस दरमियान दो तीन चीज़ इसमें पॉइजन घुस गया। पॉइजन हो गया आपका हेट ऑफ अदर, यानी कि ये समझना बहुत ज़रूरत है कि हर कल्चर अच्छी है ये ज़रूरी नहीं है, लेकिन हर कल्चर ख़राब है जो आपके सिवा है वो ऐसा भी तो नहीं है ना। ये समझना बहुत ज़रूरी है कि हर एक कल्चर, जैसे दुनिया में मान लीजिए 100 कल्चर है तो 100 में कुछ गड़बड़ होंगे ऑब्वियसली है, लेकिन क्या नाइन्टी फीसदी उसमें ख़राब होंगे? नहीं। लेकिन इस टाइम में अदर हेट ऑफ अदर को काफ़ी अच्छा मौका मिल जाता है उनको, है ना, क्योंकि मैंने बताया यूरोप पहले घुसा था इसमें, यूरोप पहले घुसा तो उसको बाकी सबसे बहुत नीचे नज़र से देखता है, जबकि वही बोल रहा हूँ बांग्लादेश उससे ज़्यादा स्पीड से कैप्चर किया कि भैया हम स्टार्ट कर रहे हैं, धड़ खत्म सर, खत्म सर, आपके बच्चे तो अभी इस कॉलेज नहीं निकले हैं, हम तब तक संभाल लिया अपने आप को।
तो वो हेट ऑफ अदर आ जाता है, जो आ, मतलब अदर कुछ भी मैं मेरे को छोड़ के बाकी सब प्रॉब्लम कर रहे हैं। इसीलिए मतलब बहुत जगह पे जो आप लोग ऊटपटांग लोग देखें ना कि ओ एशिया पोल्यूट कर रहा है, इसलिए भाई हमारा carbon footprint European carbon footprint के कंपेयर में नहीं आता, जीरोस के अंदर है, तुम्हारा ज़्यादा है, लेकिन वही बोला हेट ऑफ अदर उसमें घुस गया। और फिर पुअर पीपल, ये इंडिया में भी आपको देखना है गरीब लोग गरीब लोग, इसलिए नहीं सर उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ वही बोल रहे हैं, ये नॉर्मल चीज़ है। और गरीबी की भी बात करते हैं, अगर आप गरीबी देखते हैं 1820 से जिसका डेटा है, तो उसमें एब्जेक्ट पॉवर्टी यानी कि महा ये गरीबी जो है वो घटते जा रहा है। कैसे पता? क्योंकि अगर आप खाना नहीं खा रहे हो तो आप ऊपर चले जाओगे ना, इसीलिए आबादी बढ़ती नहीं थी। मैं इसी बोला कि उस टाइम लाइफ और डेथ बैलेंस था, वो इक्विलिब्रियम था, और वो होगा ही नहीं होगा इक्विलिब्रियम ऐसा थोड़े होगा, क्योंकि बिना खाए के आप हवा पे चलोगे, फोटोसिंथेसिस पे चलोगे, लोग नहीं खा पा रहे थे तो ऊपर जा रहे थे, फिर वो घटने लगा, तभी आबादी बढ़ी। ये समझना बहुत ज़रूरी है, लोग खा पा रहे तभी आबादी बढ़ रही है, आबादी ऐसे बढ़ती नहीं है जब तक खाना नहीं हो। आबादी फिर हर देश, चाहे आपका इंडिया लीजिए चाहे श्रीलंका लीजिए, हर कोई मेहनत किया अपना पॉवर्टी लेवल को कंट्रोल करने में, ब्रेक लगाने में, उसको मैनेज करने में, और काफ़ी हद तक हम लोग सक्सेसफुल हुए। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। ये तो हुआ शुरू शुरू में, ये आप बात कर रहा हूँ नाइनटीन फिफ्टीज़ से नाइनटीन एटीज़ के बीच का ये वायरस था, जहाँ पे कि दूसरों से नफरत को वो दे दिया गया और पुअर पीपल का नफरत दे दिया गया। और इसी टाइम का आप बात करते हैं कि आपका बिल गेट्स को भी लगे कि वो इंडिया में ये होना चाहिए, इसलिए भाई थारा फुटप्रिंट ना आधा दिल्ली के बराबर का है अकेले का, तो वो बोलना ना बहुत बहुत कुछ है। अब इसमें आता है मॉडर्न कचरा। मॉडर्न कचरा होता है मॉडर्न एक्टिविस्ट। और by the way Indira Gandhi जो ज़बरदस्ती का की थी ये मास स्टेरिलाइजेशन जो की थी, वो कारण वही था कि उस टाइम अमेरिका बोला था कि हम हर कंट्री को सपोर्ट करेंगे जो स्टेरिलाइजेशन कराए, क्योंकि उस टाइम Overpopulation को इस तरह से देखते थे कि स्टेरिलाइजेशन करो, तो उसी लिए मतलब तबाही मचा दी दुनिया में। लेकिन किस लिए, वही वही बोल रहे हैं। अब इसमें आता है मॉडर्न ताज़ा वायरस। ताज़ा वायरस ये है कि दुनिया जो है ना तबाह हो रही है क्योंकि पॉपुलेशन है भाई। और उसमें क्या दिखाते हैं कि इंडिया में जैसे यहाँ दिल्ली में इतने स्लम्स हैं, मुंबई में इतने स्लम्स हैं, इसलिए भाई उन स्लम्स का आप कार्बन फुटप्रिंट निकालोगे वो ज़ीरो के बराबर आता है, ज़ीरो के बराबर। वहीं पे एक यूरोपियन फैमिली ले लो जो मतलब कहने को सिर्फ हम दो हमारे दो हैं, लेकिन उनका गाड़ी चार चार ठो रखा हुआ है, घर का पावर कंजम्पशन के बारे में तो बात ही नहीं करना है, और जितना प्लास्टिक कंज्यूम करते हैं उसके बारे में बात ही नहीं करना, भले दिखता साफ सुथरा है लेकिन कार्बन फुटप्रिंट इतना ज़्यादा है कि वो बोलने का कोई मतलब नहीं रहता, क्योंकि उनकी एक फैमिली का एनर्जी कंजम्पशन इंडिया के पाँच फैमिली के बराबर होता है। तो ये एक्टिविस्ट जो है ना उसमें भी ये वायरस डाल दिया, और हर कोई ये भूल गया कि भैया हमारे पास 1800 सदी से डिटेल है, हर देश में जाइए, हर जगह जाइए कि हम लोग हर बार आबादी बढ़ने पे संभाल लेते हैं, क्योंकि आबादी तभी बढ़ती है जब आप संभाल पाते हो। ये समझना बहुत ज़रूरी है। हम लोग नेचर से ऊपर उठे हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि नेचर का कोई रूल लागू नहीं होता। रूल अभी भी है कि इकोसिस्टम सपोर्ट करेगा तभी पॉपुलेशन बढ़ेगा, तो वही समझिए। और जो लाइन को पीछे सब लोग हल्ला करते हैं ना, दुनिया की आबादी कभी एक अरब से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, भाई ये कब का हो गया, दुनिया की आबादी कभी तीन अरब से नहीं, अरे हो गया हटो, कभी चार से नहीं हो, अरे हटो। बोल रहा ना, ये जो अनक्रॉसेबल लाइन का भूत चढ़ जाता है सबको कि इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, हर बार हम लोग क्रॉस कर देते हैं। और जिस स्पीड पे हम लोग चल रहे हैं, और अगर सही डायरेक्शन पे काम करें, प्लैनेट का एक अपर लिमिट है, वो अपर लिमिट बहुत ऊपर है बाय द वे। उसका मैथमेटिकली हम लोग हिसाब लगाए कि अगर इंसानी बॉडी करीब 300-400 वाट प्रोड्यूस करता है हीट, तो कितना मतलब कर सकते हैं, वो 10-20 अरब खरब आता है, बहुत बड़ा नंबर आता है। ऑब्वियसली इंडस्ट्रियल उसका नहीं काउंट कर रहे, लेकिन बहुत ज़्यादा का जगह अभी बचा हुआ है, मतलब 50 बिलियन तक तो सोचना ही नहीं है, सोचना ही नहीं। प्लानट वाले भाई सब सब संभाल, 50 बिलियन तक। वही बोल रहे हैं कि हर टाइम जब हम लोग नंबर डबल किए, हर पिछले वाला अरे ऐसे कैसे हो जाएगा, कर लिए सर हम। और रहा बात की अपने आप को इतना महान मत समझिए कि आपके आगे वाले सॉल्व नहीं कर सकते प्रॉब्लम। तो यही बोल रहे Overreaction कि ये जो ऊट पटांग जैसे मतलब सबने इतिहास भुला दिया, उसमें वही जहर आ गया कि भैया अदर पुअर ये सब पे जहर जो डाल दिया गया और मिसगाइडेड लोग इस पे और डाल दिया, फिर अभी इन्वायरमेंटलिस्ट डाल दिया, इसीलिए Overreaction हो गया। ठीक है, Overreaction ये हुआ कि हमारा पॉपुलेशन स्टेबलाइज होने की जगह कोलैप्स कर गया। चाइना को छोड़ के बाकी सारी कंट्री खुद से कोलैप्स की है। चाइना तो ज़बरदस्ती कोलैप्स किया था, सीसीपी जो वन चाइल्ड पॉलिसी है, ये बोल रहा हूँ हर जगह रिप्लेसमेंट पॉपुलेशन ज़रूरी होता है, तभी आप स्टेबल रहते हो, नहीं तो कोलैप्स करते हो। और ये काफ़ी लोगों को समझ में नहीं आता कि कोलैप्स करना क्यों खराब है। काफ़ी लोग it's a good thing, it's like तबाही जो मचेगी ना, आप विश करोगे कि वापस पुराने टाइम में चले जाएं। अब उस तबाही को समझते हैं। आता है Economics. ठीक है, Economics में ये समझिए, क्योंकि मैंने बताया ज़िंदगी में तीन फेज़ होता है, जवान फेज़ हो गया, एडल्ट फेज़ हो गया, ओल्ड फेज़ हो गया। तो इस तीन फेज़ में से तो दो फेज़ आपको सीधा सीधा आपको दूसरे पे रहना है। ठीक है, तो ओनली थर्टी टू सिक्सटी टैक्स भर रहे हैं। ठीक है, अब होगा क्या अगर बच्चे ही नहीं है, बच्चों का नंबर आप बहुत कम कर देते हो, तो क्या होता है जिसे हम लोग कहते हैं वर्कर शॉर्टेज। वर्कर शॉर्टेज से क्या होता है, सबसे पहला हर चीज़ का प्रोडक्शन, हर एक चीज़ का, चाहे वो सॉफ्टवेयर हो, चाहे वो सर्विसेज हो, चाहे वो टूल्स हो, चाहे वो प्रोडक्ट्स हो, हर चीज़ का दाम रैम्पेंटली भागने लगेगा, क्योंकि अगर वर्कर्स नहीं है तो चीज़ बनाए नहीं जा सकते, चीज़ बनाए नहीं जा सकते लुट जाएंगे। चाइना में सब वर्क क्यों चला गया, क्योंकि वहाँ पे वर्कर्स थे, ये समझिए technology नहीं थी, वर्कर्स थे। वर्कर्स चीप लेबर कहा जाता है, चीप technology नहीं बोली जाती है, चीप लेबर था। तो ये समझना जरूरी है। तो क्या हुआ उसका साइड इफेक्ट, सारी देश के नेशनल डोमेस्टिक प्रोडक्शन खत्म हो गया और फिर बाहर वाले दाम बढ़ाने लग गए। तो ये आपके साथ भी होगा कि अगर आप वर्कर शॉर्टेज स्टार्ट करते हैं हर चीज़ का, ये समझना तो ये आपके हर लाइन में लागू होगा, यानी कि टीचर्स की सैलरी बढ़ानी पड़ जाएगी आपको, आपका जो बैंक्स वाले हैं वो उनका भी बढ़ाना पड़ जाएगा, और वो नहीं भी बढ़ाएंगे, आप मान लीजिए आप नहीं बढ़ाते हैं, वो सर्विस कर, कर ही नहीं पाएंगे ज़्यादा लोगों को। तो वही समझिए ये, और ये समझिए दो लोग इस पर डिपेंडेंट है, जवान और भली बच्चे श्रिंक कर रहे हैं, ओल्ड तो बढ़ रहे हैं ना, ओल्ड तो बढ़ रहे हैं, उसका क्या करेंगे आप। और फिर ये समझिए हर मॉनिटरी सिस्टम जो है पूरे प्लानट पे हर फेल हो जाएगा, हर एक मॉनिटरी सिस्टम फेल हो जाएगा। जैसे कि कॉमन मिसकंसेप्शन है लोगों का कि हम लोग फिएट करेंसी इस्तेमाल करते हैं, लेकिन वो नकली है क्योंकि हम लोग गोल्ड से उसे बांध के नहीं रखे। बात ये समझिए, गोल्ड का कोई कीमत नहीं है। आप रेगिस्तान में तड़प रहे हैं, आपको कोई एक लीटर पानी देगा कि एक किलो गोल्ड देगा, आप इसको क्या चुनिएगा, पानी ही चुनिएगा ना। आपके घर में गर्मी नहीं है, ठंडा से आप बर्फ़ सोना देंगे कि बिजली देंगे, क्या ज़्यादा कीमती है, बिजली ना। तो ये समझना बहुत ज़रूरी होता है। गोल्ड की वैल्यू इसलिए कि हम लोग उसे किसी दूसरे चीज़ से बदल सकते हैं। आपको कोई एक किलो सोना दे, आप सबसे पहले उसे बदल दोगे किसी चीज़ में, और हर कोई यही करता है। तो ये समझना ज़रूरी है कि फिएट करेंसी और गोल्ड में कोई खास अंतर नहीं है। सारे फिएट करेंसी जो अभी पूरी दुनिया में चल रहे हैं वो सब पे भरोसे पे चलता है। इसीलिए अगर आप अपना भारत सरकार का नोट देखें, उसमें लिखा है मैं जो भी गवर्नर है, मैं इस रकम को अदा करने का वचन देता हूँ, जो भी है।
हर देश में होता है, चाहे आप डॉलर देख लीजिए, यूरो देख लीजिए, हर देश में देख लीजिए। अब इसमें बात रहता है ना कि ये चलेगा कैसे अगर कोई पेमेंट नहीं कर रहा, ये चलेगा कैसे अगर आपका थर्टी टू सिक्सटी का फेस कम होने लगता है, यानी कि वो श्रिंक होते हैं, पैसा डालेगा कौन, पैसा बनाएगा कौन, पैसा बनाएगा कौन? पहले ये समझिए कि ठीक है ओल्ड एज में सब चीज़ आप ये कर दो ऑटोमेटिक, पैसा कहाँ से आ रहा है सर? पैसा आ कहाँ, पैसा हमेशा नीचे वाले से आता है। और रहा बात नीचे वालों पे खर्च भी किया जाता है, जैसे आपका स्कूल्स हो गए, कॉलेजेस हो गए, ये सबको आप श्रिंक करने लगो। मतलब आपने बना दिया कॉलेज इंडिया में खासतौर पे कॉलेज और स्कूल सब बना दिया कि पचास पचास हज़ार बच्चों को हर महीने हम संभाल सकते हैं। और पता चला वो पचास हज़ार की जगह एक एक चालीस हज़ार हो जाए, ज़्यादा अंतर नहीं बता रहा हूँ, पचास से चालीस कर रहा हूँ, लेकिन एक डेढ़ सौ स्कूल स्वाहा हो जाएंगे उससे। और ये हर स्टेट की बात कर रहा हूँ। फिर इसको एक दो साल तक करें, धड़धड़ा के पता चला धड़ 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 करके पूरा का एक सेक्टर ही खत्म हो गया और पैसा आप कम पड़ गया, कहाँ से लाएंगे? क्योंकि वही बोले पैसा देगा कौन, एडल्ट्स कम होने लगे, पैसा देगा कौन? और फिर ये समझिए कि जितने भी इंफ्रास्ट्रक्चर आप देखते हैं, जैसे कि मोदी और जापान के बीच में ये बात चल रहा है कि हम बुलेट ट्रेन लाते हैं, या कोई भी आप प्रोजेक्ट लीजिए, एयरपोर्ट लीजिए, रनवे लीजिए, आप फ्लाईओवर लीजिए, कुछ भी लीजिए, जितने सब प्रोजेक्ट देते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर, यानी देश का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो सब के लोन जो उठाए जाते हैं वो दशकों में होते हैं, यानी कि एक दो साल का नहीं होता। जैसे आप बहुत सारे ब्रिज का भी देखते हो ना, ब्रिज का लाइफ होता है हंड्रेड ईयर्स, और उसके जो ये डाली जाती है, क्या बोलते हैं, टोल बूथ उस पर डाला जाएगा, वो टोल बूथ का बीस से तीस साल तक का खपत यह रहता है कि वो कंपनी का कैपिटल रिकवर करेगा, उसके बाद प्रॉफिट होगा, ठीक है। अब वो करेगा कैसे, अब वो देगा क्यों लोन आपको? कोई भी कंपनी, कोई भी फाइनेंशियल सर्विस देने वाले वो देगी क्यों पैसा? उसको तो पता है सर आपके यहाँ तो बच्चे ही नहीं है, आपके यहाँ तीस साल बाद तो बच्चे ही नहीं है सर, मुझे दिख, और ये बोल रहे हैं ये बीज डालने वाला बात होता है कि अगर आप बबूल का बीज डालेंगे तो आम नहीं निकलेगा ना। वैसे अगर दिख जाएगा अगर कि भैया जैसे अभी बात कर रहे हैं हम लोग साउथ कोरिया का, कि साउथ कोरिया में एक लाख बच्चे पैदा हुए हैं ट्वेंटी ट्वेंटी टू में, ये डिटेल भविष्य को फिक्स कर देता है, क्योंकि ट्वेंटी ट्वेंटी टू तो बीत गया और वो स्लॉट जैसे जैसे ऊपर बढ़ते जाएंगे तो वहाँ पे तो सिर्फ उतने ही बच्चे हुए ना, वो बच्चे अब जैसे स्कूल में, अब मान लीजिए कि ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री चल रहा है और इस साल वो और घट गया, तो इनको मतलब बोलना तीस साल बाद ये स्वाहा होंगे, तो कैसे भविष्य जानते हो भाई? बीज वही डाले हैं, बच्चे हैं नहीं। अब फिर वहाँ पे कोई क्यों इस पे खर्च करेगा? मान लीजिए किसी भी इंफ्रास्ट्रक्चर पे, चाहे आपका फ्लाईओवर्स हो जाए, रेलवे हो जाए, क्यों खर्च करेगा? वो तो देखेगा भैया पैसा तो आएगा ही नहीं हमारा, पैसा हमारा आएगा नहीं क्योंकि भरने वाला नहीं है। पैसा के लिए भविष्य पे भरोसा करना होता है, भविष्य तो है ही नहीं सर, बच्चे हैं ही नहीं, आपके वर्कर्स आएंगे नहीं, वर्कर्स आएंगे नहीं तो टैक्स कौन भरेगा? टैक्स नहीं कोई भरेगा तो कोई इतना, जितने भी फिएट करेंसी है सब कोलैप्स कर जाएंगे, फिएट करेंसी कोलैप्स कर जाएगा, इंफ्रास्ट्रक्चर तो छोड़ ही दीजिए आप। लो बर्थ रेट मतलब ऑटो डिफॉल्ट होता है, यानी कि सारे लोन आपके बाय डिफॉल्ट हो जाएंगे, आपको उसमें सोचना नहीं है, गेस नहीं करना, वो होगा ही। और जैसे कि बहुत बूढ़े लोग का, अरे मेरे को कोई टेंशन नहीं है, मैंने अपार्टमेंट्स में खरीद लिया, मैं चिल रहूँगा। बाय द वे सर, लोग नहीं है, टेनेंट नहीं है जो आके आपका वो लेंगे, मतलब जो आपने अपार्टमेंट जमा कर लिया है, क्या होगा उसका? यही बोलता हूँ, ये समझना बहुत जरूरी है कि वैल्यू इंसान से आता है, इंसान टैग कर दीजिए, वैल्यू का कोई मतलब नहीं है। आप कहते हो कि सर हमारे पास गाड़ी है, बम गाड़ी, सर गाड़ी में बैठता कौन है? कोई नहीं, तो उसकी गाड़ी का क्या वैल्यू है?
ट्रेन आपने पूरा बना दिया सर, बस ट्रेन खाली है, टिकट तो निकल नहीं रहा ना सर, वो तो उधारी आपने चढ़ा दिया ना, जैसे चाइना में हुआ। ये समझना बहुत ज़रूरी कि अगर बच्चों का रेट बहुत धड़धड़ा के घटता है, जो कि सीसीपी दुनिया का पहला बना था जो खुद से किया, बाकी सारे बहुत सारे और चीज़ों से बर्बाद हुए, लेकिन ऑटो डिफ़ॉल्ट वाला सिचुएशन बन चुका है। मतलब कि सारे भविष्य में, जैसे साउथ कोरिया का बता रहा हूँ, जापान का बता रहा हूँ, ये सब डेथ हो गए हैं, क्योंकि दिख रहा हूँ सर बच्चे ही नहीं हुए इस साल, तो यानी कि आज से तीस साल बाद भी बच्चे नहीं रहेंगे, क्योंकि वो जो बड़े होंगे तो भैया अरे पाँच लाख का जैसे मान लीजिए वर्कर का इकोसिस्टम था, वो पाँच लाख वर्कर की जगह पे आपका सिर्फ एक लाख हो गया, चार लाख का डेफिसिट आएगा। वो चार लाख का डेफिसिट कौन पूरा करेगा? अब बोले वो ज़्यादा परफॉर्म कहाँ से कर लेंगे सर, और वो किस बेसिस पे करेंगे, किस चीज़ के लिए करेंगे? स्कूल तो आपने टैंक कर दिया, कॉलेज तो आपने टैंक कर दिया, बच्चों के लिए पूरा इकोसिस्टम चलता है, मूवीज़ होते हैं सारे, बहुत सारी चीज़ होता है इकोसिस्टम, वो सारा इकोसिस्टम टैंक हो गया कि बच्चे हैं ही नहीं, क्या करेंगे? ये होता है इकोनॉमिक साइड इफेक्ट। इसीलिए कोई बोलता है ना ओ पॉपुलेशन घटे कोई फर्क नहीं, सब तबाह हो जाएगा, सब के सब सारे लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट्स खत्म हो जाएंगे और शॉर्ट ड्यूरेशन में धीरे धीरे करके सब टैंक, सब के सब, थोड़ा सा नहीं सब। इसलिए ज़रूरी है कि लाइफ चलता रहे तभी Economics चलता रहता है। लाइफ रोक दीजिएगा Economics भी खत्म हो जाएगा। सोना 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 का कोई वैल्यू नहीं है। बढ़ोतरी में आप मान लीजिए आप सोना रख लेते हैं अपने पास, मान लीजिए पचास किलो सोना है, उसे खपाएंगे कहाँ आप? उसे खपाएंगे कहाँ आप? मतलब कहाँ उसे देंगे कि भैया मुझे कोई आके सर्विस करो, कोई आके मुझे आ, मतलब समझ लो बाथरूम ले जाओ या कुछ करो, कौन करेगा? कोई रहेगा नहीं तो करेंगे कौन? क्या करेंगे उस पैसे का? और उस पैसे का वैल्यू ही कहाँ रहेगा? ये समझने वाली बात है। इसीलिए Economics में ये बहुत ज़रूरी है। अगर Population Collapse करने लगती है, सारा लोन डिफॉल्ट हो जाता है बाय डिफॉल्ट। अब बात करते हैं जो दूसरे लोगों को भूत चढ़ता है, Automation. अब यहाँ पे समझिए, लाइफ को आप ऑटोमेट नहीं कर सकते, पहली बात तो वो हो गया, क्योंकि बोल रहा ना आप भले ऑटोमेट कर दे रहे हैं, लेकिन बच्चों के लिए जितना इकोसिस्टम है, चाहे वो मॉल्स हो जाए, चाहे स्कूल्स हो जाए, चाहे कॉलेजेस हो जाए, जितना जो इकोसिस्टम है जीरो टू थर्टी तक के लिए, उसको आप टैंक कर देंगे तो उसका जो प्रोडक्टिविटी आ रहा है, जो उस पर इकोसिस्टम हो रहा है, मनी सर्कुलेट हो रहा है, वो कहाँ से आ जाएगा? Automation से वो तो नहीं आ जाएगा। और फिर वही समझिए, Automation तभी काम करता है जब वो स्केल पे हो। स्केल का मतलब कि बड़े साइज पे कर रहे हैं। जैसे एग्जांपल देते हैं, आपका ये गाड़ी की फैक्ट्री हो गई, नॉर्मल बात है, बहुत सारे टाटा में है, महिंद्रा में है, टेस्ला में है, सब में है, ठीक है। तो एक एक रोबोट का दाम एक गाड़ी से ज़्यादा है। तो ये क्यों कर रहे हैं? क्योंकि लाखों गाड़ी बनाई जा रही है, ठीक है। लाखों गाड़ी क्यों बन रही है? क्योंकि उतना डिमांड है मार्केट में, ठीक है। अब आप इसका उल्टा कर दो कि भैया उतने बच्चे ही नहीं है, तो ऑब्वियसली सबको पता है, जैसे मतलब कि अब साउथ कोरिया में ये हो गया कि भैया एक लाख भी बच्चे पैदा हुए हैं और दो तीन साल से मान लीजिए वो ट्रैक कर लेते हैं कि वो एक एक लाख घटते चला जा रहा है, तो अस्सी नब्बे हज़ार, तो वहाँ की जितनी गाड़ी कंपनी सबको तो पता चल गया भैया बाहर वाले मार्केट में वो सेल करो, क्यों यहाँ तो कोई खरीदेगा ही नहीं ना, है ही नहीं, लोग नहीं है, खरीदेंगे कौन? तो धड़धड़ा के ये होगा भैया ये सब नहीं चल सकता ना। ये समझना बहुत ज़रूरी है कि फैक्ट्री आपका दाम बहुत चीज़ का घटा देता है, लेकिन कीमत होता है कि बहुत बड़ा उधारी उठाना पड़ता है। और बहुत बड़ा उधारी आप इस बात पे उठाते हो कि कल को उसका डिमांड हो, जैसे कि टाटा नैनो जो है वो क्यों उतना रिस्क लिया कि एक लाख रुपए तक में कर सकें, क्योंकि वो बहुत बड़ा लोन उठाए। वो लोन किस बेसिस पे उठाए कि कल को मार्केट में डिमांड है। अगर वो मार्केट में आबादी ही घटते हुए देख ले तो क्या करेंगे? तो वही बात है कि Automation सिर्फ स्केल लेवल पे काम करता है, यानी कि आप करोड़ों का चीज़ काम कर रहे हैं तो स्केल कीजिए, बम बम रहेगा। लेकिन अगर आपकी बिक्री कम हो जाए, देखो सर पिछले साल आपने 10 लाख गाड़ी सेल किया, इस साल आप 8 लाख गाड़ी सेल करोगे, सारा गाड़ी का दाम बढ़ना शुरू हो जाएगा। फैक्ट्रीज को तुरंत करने लगे भैया बाहर दुनिया में जाओ, पूरी दुनिया में Population Collapse हो रहा है, क्या करेंगे सर आप उसका? बोल रहे तब ये उल्टा हो जाएगा, तो इंसान से बनाना पड़ेगा, फिर दाम बढ़ जाएगा, फिर हम लोग वापस टी मॉडल टी वाला technology में पहुंच जाएंगे। और फैक्ट्रीज का भी वही है कि जितनी फैक्ट्रीज आप देखें, जैसे ये फैक्ट्रीज रोबोटिक्स सब चीज़ कर रहा है, किसी लोग को नहीं चाहिए, वो क्यों कर पा रहा है? क्योंकि अमेजोन में लाखों करोड़ों शिपिंग हो रहा है, आबादी ही आपने घटा दी तो वो तो लाखों करोड़ों कर नहीं पाएगा। और रहा बात जो सबसे ज़्यादा स्पेंड करते हैं मनी, वो 0 टू 30 होता है। 30 के बाद आप कमाने लगते हो तो आप दूसरों पे खर्च कराते हो, बीवी बच्चे खर्च कराते हैं, तो ये समझने वाली बात होती नहीं, वो वो रहेंगे ही नहीं, बच्चे हैं ही नहीं, तो ये सब क्या करेंगे? और एक एक रोबोट का दाम बहुत होता है बाय the way, वो वैल्यूएबल इसलिए होता है क्योंकि वो बहुत देर तक सर्व करता है, 24/7 सर्व करते रहता है और काफ़ी डिमांड है, तो उसका सेंस बनता है। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए इसे इकोनॉमिक ऑफ स्केल कहते हैं कि आप किसी से 10 यूनिट खरीदते हैं, $2 का मान लिया मिलता है, वही चीज़ आप 50 यूनिट खरीदते हैं, शिपिंग का बात कर रहे हैं, तो आपको 1.50 में मिलता है। वहीं आप बड़े मॉल का देखें तो वो 100 खरीदते हैं तो बोले दाम ज़्यादा है ना, पर यूनिट उनका सौ एक आया। इसे कहते हैं इकोनॉमी ऑफ स्केल। समझना बहुत ज़रूरी है। इकोनॉमी ऑफ स्केल के कारण हम लोग हर चीज़ इतना सस्ता हो गया कि टी शर्ट हो गया, घड़ी हो गया, हर चीज़, डिस्प्रिन हो गया, ये सब हो गया। अगर हर चीज़ का खपत ही घटाने लग जाए, यानी कि डिमांड कम करते चले जाएँ, सबका दाम भागना शुरू हो जाएगा। क्योंकि कंपटीशन को डिमांड चाहिए, कंपटीशन हो ही नहीं। जैसे मान लीजिए अभी इंडिया में बहुत अच्छा चीज़ हुआ कि जियो फाइबर आया और उसके चलते चलते एयरटेल फाइबर आ गया, दोनों लड़ने लगे। लेकिन अगर मान लीजिए देश में आबादी नहीं है, यानी कि ग्रैंड टोटल भी देख लें कि भैया 50-60 हज़ार लोग ही हैं घुमा फिरा के, 50-60 हज़ार, क्या करेंगे? <laughs> कोई कंपनी क्यों मेहनत करेगा? क्योंकि 50-60 हज़ार लोगों को वो कितना बेच ही पाएगा। क्योंकि ऑब्वियसली हर आदमी से तो आप नहीं बोले देखो भैया तुमको 1 बिलियन का बिल उठाना है, नहीं देगा ना। वही समझिए, कंपटीशन तभी होता है डिमांड जहाँ पे होता है। इंडिया में क्यों इतने सारे सेलुलर प्रोवाइडर हैं? क्योंकि आबादी ज़्यादा है। यूएस में नहीं है तो नहीं है उतने, यूरोप सब में तो एक दो में ही काम चलाना पड़ रहा है उनको। हमारे पास क्यों है ऑप्शन? आबादी ज़्यादा है। गाड़ी यहाँ पे इंडिया में इतने क्यों बिकते हैं? आबादी ज़्यादा है, आबादी घटा दो तो वो दिक्कत हो जाएगा। और किसी को ये समझना कि किसी बच्चे लोग क्या सोचते हैं कि हम चांद पे जाएंगे, हम ये करेंगे वो करेंगे, उनको बोले भैया तुम ओल्ड एज technology पे काम करो। और ओल्ड एज के बारे में ये समझिए, ओल्ड एज पे जितनी technology लगती है ना, उसमें एक बहुत क्रूअल चीज़ होता है कि वो पता है कि जो यूज़ करेगा वो टाइम हो जाएगा इस पर, वो बहुत कड़वा बात होता है। मतलब थोड़ा सा इमोशनली आपको थोड़ा स्ट्रांग होना रहता है। बहुत सारे वेंटिलेटर्स मशीन हो गया, ये सब हम लोग जब तक हॉस्पिटल में दे रहे हैं ना तब तक सबको अच्छा लगता है, मैं जान बचा रहा हूँ। जब आप इसे ओल्ड एज होम में डालते हैं वो बहुत कड़वा लगता है। और ये इंसानी साइकोलॉजी है कि मतलब हम लोग समझिए ऑलमोस्ट डेथ को इतना दूर तक ठेल दिए ना, तो बात है डेथ का रॉट नहीं ठेल पाए। डेथ तो ठेल दिए भैया आप 90 से पहले हमारा टिकट नहीं काटोगे, ठीक है, लेकिन उसका जो असर है वो तो दिखता है ना। और वो असर ओल्ड एज होम में सबसे ज़्यादा दिखता है, जब लोगों का कान आँख, मतलब कहने को आँख है, सुनने को कान है, लेकिन मतलब समझ रहे हैं, कम सुन पाते हैं कम, तो वो बहुत कड़वा लगता है। किसी को भी लगेगा, आपको भी लगेगा। आप लोग ओल्ड एज मतलब दादा दादी के पास रहें तो दिखेगा कि यार लाइफ डिफिकल्ट हो जाता है।
तो वही समझिए। और आप ये समझिए कि एंड ऑफ लाइफ टूल का आप काम करने लगोगे और आपको भी तो आप सबसे बड़ा तो आपको पता चलेगा कि भैया मैं इतने लोगों को संभाल रहा हूँ, हमारे नीचे तो मान लीजिए जैसे अभी बता रहा हूँ कि साउथ कोरिया का एक लाख था, ठीक है, मान लीजिए अगले साल वो पचास हज़ार तक घट जाता है, मनाइए कि ना घटे लेकिन घट जाता है, तो वो जो एक लाख अब धीरे धीरे बढ़ेंगे, थर्टी ईयर्स में पहुँचेंगे, उनको दिखेगा भाई हमारे तो टेक करने के लिए कुछ नहीं, हम ऊपर वालों को टेक केयर कर रहे हैं, हमारे नीचे तो कोई हमें टेक केयर करने वाला नहीं है, वो क्या करेंगे। इसीलिए बोले फेथ चाहिए, लॉन्ग टर्म होना चाहिए, तभी Economics चलता है। Automation बस ऑटोमेट कर देंगे, ऑटोमेट कर देंगे, नहीं, लाइफ को ऑटोमेट नहीं किया जा सकता। और दूसरी बात, सारा Automation जो ढंग से काम करता है वो सिर्फ इस बात पे करता है कि लार्ज स्केल हो, बम बम डिमांड। जैसे टेस्ला फैक्ट्री जो गीगा फैक्ट्री बना रहा है, नाम में क्या है, गीगा, अगर वो लाखों करोड़ों नहीं बनाए ना, उस फैक्ट्री ही ले डुबाएगा उनको। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है, इसलिए Automation वाला भूत में मत पड़िए कि ऑटोमेट कर देंगे, कुछ नहीं कर सकते अगर लोग टै काम खत्म, Economics Automation सब खत्म हो जाएगा। अब बात करते हैं ये सारी चीज़ का जो Tragedy हो रहा है। मैंने बताया ना कि Overpopulation एक मिथ है, हर समय मिथ है, हमारा पूरा हिस्ट्री है, इतिहास बताता है कि भैया मिथ है, उसका कोई टेंशन मत लो। और उसकी जगह जो Overreaction की है वो असर कर लिया कि सब वुमेन का हर डेवलपिंग कंट्री में ये ऑलमोस्ट दो से नीचे उतर चुका। दो ज़रूरी है, एक्चुअली दो भी कम ही है, टू पॉइंट वन होना चाहिए। और वो टू पॉइंट वन हम लोग इतना घटा चुके हैं कुछ कुछ केसेस में, जैसे इंडिया में ही कुछ कुछ स्टेट्स बहुत नीचे उतर चुके हैं, वन पॉइंट फाइव तक उतर चुके हैं। वन पॉइंट फाइव मतलब आप टैं, यानी कि आपको दिख रहा है कि आपके नीचे कोई वजन ज़मीन नहीं है। जापान सबसे आगे चल रहा था, उसके बाद साउथ कोरिया अल्ट्रा स्पीड से आगे आ गया। तो ये समझिए कि इसमें सबसे बड़ा Tragedy क्या हुआ। Tragedy हुआ कि हमारी दुनिया बदल गई। हमारी दुनिया ये थी पहले, समस्या आएगा, समस्या को सॉल्व करते हैं। जैसे एग्जांपल देते हैं आपको कि एक टाइम था कि लंदन जो है मेगापोलिस था उस टाइम का, ठीक है, बहुत बढ़िया, लेकिन उसका जो थेम्स रिवर है ना वो सुएज था, पूरा का पूरा रिवर सुएज बना हुआ था, सब लोग सीधे उसी में सूसू कर देते थे, बाकी चीज़ भी करते थे बट सीधे कर देते थे। तो क्या हुआ, लोगों ने प्रॉब्लम देखा, सीखे, सलटाए। इंडिया में आइए, इंडिया में क्या था भाई, इंडिया आज़ाद हुआ है, हालत ख़राब है, बैंड बजी हुई है, क्या होगा, कैसे लोगों को खिलाएंगे। तो हम लोग भी कर सकते थे चाइना वाला स्टूपिडिटी की वन चाइल्ड पॉलिसी का, लेकिन नहीं किया। लोगों ने बोला नहीं हम संभालेंगे, पहले नॉर्मल ब्रेक लगाते, थोड़ा सा धीमा करते गाड़ी को, रोकते नहीं है, क्रैश नहीं कराते हैं, धीमा करते हैं, हम दो हमारे दो, बल्ले बल्ले। दूसरा, हरित क्रांति लाए, श्वेत क्रांति लाए, एक एक चीज़ पर मेहनत किए, सारे प्रॉब्लम सॉल्व किए। और आजकल मुझे, मुझे लिटरली लोगों ने पैसा दे के बात की है कि लाइक सर इंसानियत से आबादी बढ़ जाएगी, इट्स लाइक हमारा इतिहास बात कर रहा हूँ, इंडिया का बात कर रहा हूँ, वो भी सेवेंटी फाइव ईयर्स की बात कर रहा हूँ। यानी आप लोग होंगे जिंदा जिनको पता हो भैया इंडिया में खाना ठीक से नहीं मिलता था, और आज हम लोग अरे यार टमाटर इस सब सीजन ऑफ सीजन में हम लोग शिकायत करते हैं कि टमाटर अच्छा नहीं आ रहा है। प्रॉब्लम होता था, सॉल्व करते थे। ये इसीलिए है, प्रॉब्लम आएगा लाइफ में, प्रॉब्लम नहीं हो लाइफ में आप पगला जाएंगे। प्रॉब्लम आता है, बहुत ज़्यादा ना आए बस, मतलब बैलेंस आता है, दिमाग लगाते हैं, सॉल्व करते हैं, आगे बढ़ते हैं। और हमारे बच्चे उससे भी वही रास्ते पे चलते हैं कि भैया ठीक है प्रॉब्लम आए ना सर, सॉल्व करते हैं। आज हम लोग की जैसे मान लीजिए बैंड बज रही है आठ बिलियन को फीड करने में, कल हम मतलब जो नॉर्मल लाइफ का ग्रोथ है उसमें ये होना चाहिए आने वाले टाइम में, मतलब ऐसे 20 से 30 साल बाद, अरे अरे वो लोग तो 8 बिलियन पर, देखो हम लोग 80 बिलियन संभाले हुए हैं, ऐसा होना चाहिए था। हो क्या रहा है, एक काम करो लोगे घटा दो। इसलिए सर प्रॉब्लम सॉल्व करने की जगह पे भागने का कब से आ गया? और ये पूरा वर्ल्ड में हो रहा है, ये समझना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए जो लोग बोलते हैं Population Collapse वो ज़्यादा सही है, तो नंबर, इसीलिए बोला नंबर पे ध्यान ना दें, पॉपुलेशन पिरामिड पे ध्यान दें। और पिरामिड में अगर वो लाइन ऐसे है बम्बा, यही सब लोग चाहते हैं कि बैलेंस हो जाए। लेकिन जब ये उल्टा होने लगता है, यानी बच्चे कम होने लगते हैं, उसको मार आप ये कर दो, ये होगा वो होगा, नहीं सब तबाह हो जाएंगे, क्योंकि उसका असर Economics पे पड़ेगा, उसका असर Automation पर पड़ेगा। हर वो चीज़ जो आप ग्रांटेड ले रहे हो आज की, मुझे पानी मिल जाएगा, क्यों मिल जाएगा? क्योंकि बड़े बड़े प्लांट्स हैं, वो उसको ये करते रहते हैं, वाटर प्योरीफाई करते रहते हैं, सुएज को ट्रीट करते रहते हैं, वो सारे बंद हो जाएंगे। कहाँ से आपको पानी मिलेगा सर? पानी मिलने में बैंड बच जाएगा। तो वही समझिए। और एक दूसरी बात होती है, ये बहुत ज़्यादा हीदनिस्टिक कल्चर बन गया है। उसमें ये हो गया कि ये लोग थोड़ा भूल गए। ये एक अच्छी बात थी पुराने टाइम में कि सबको पता है कि भाई एंड में वैल्यू क्या रखता है, फैमिली, बाकी सारा चीज़ हवा पानी है। क्योंकि देखिए हम लोग क्या क्या झेल चुके हैं, हम लोग युद्ध झेल चुके हैं, हज़ारों युद्ध हुए झेल गए, करोड़ों बीमारियाँ झेल गए, ये हुआ त्रासदी हुआ, भूकंप आया, ये आया, हर चीज़ झेल गए। फैमिली था, टिके हुए थे। और ये मैं बार बार क्लियर करता हूँ, देश का सेल फैमिली होता है। फैमिली जब तक टिकी हुई है बम बम। फैमिली क्रैक की, काम खत्म। फैमिली क्यों क्रैक किया? सारे देश की जुडिशरी बॉडी ने वीड फूक के उसमें जहर डाल दिया। और अभी इंडिया में एक ताज़ा जहर डाला जा रहा है, इसका जहर आपको अराउंड 20 साल बाद, आज मतलब आज 2023 चल रहा है ना, 2043 में सब लोग बोलेंगे भैया इंडिया में तो गड़बड़ हो गया, आज जहर डाला जा रहा है, कोई ध्यान नहीं दे रहा है, और उसके बाद ये होगा। और ये आपको समझना बहुत ज़रूरी है कि करियर, वेल्थ, इसका कोई मतलब नहीं है अगर कोई देखने वाला नहीं है। और ये अब आ रहा है, फर्स्ट वेव जो फेमिनिस्ट निकली थी उनका अब आ रहा है कि हैं कोई मतलब नहीं, मतलब हाँ भाई आपकी दादी नानी मूर्ख नहीं थी, मूर्ख नहीं थी जो फैमिली पे फोकस करती थी। उनको पता था लाइफ में एंड में, एंड में क्या वैल्यू रखता है कि आपने ज़िंदगी आगे बढ़ाया, समझ रहे हैं? ज़िंदगी बना ही इसलिए कि ज़िंदगी आगे भाग सके। क्योंकि आप पूछते नहीं हो ना मार्स का क्या फीलिंग है, क्यों नहीं पूछते हो? क्योंकि वो पत्थर है। ज़िंदगी ज़िंदगी को पूछता है। और ये समझना बहुत ज़रूरी है कि ये क्रीपिंग डिजास्टर है, ये समझना बहुत ज़रूरी बात है। क्रीपिंग डिजास्टर उसे होता है ना जो धीरे से आता है, ढप्पा मारता है। जैसे आपको अर्थक्वेक बोले तुरंत पता चल जाता है अर्थक्वेक हो गया। जैसे ड्राउट को कहा जाता है क्रीपिंग डिजास्टर, क्योंकि कभी भी ड्राउट ऐसा नहीं होता कि और ड्राउट हो गया, ऐसे कभी नहीं होता। वो धीरे धीरे आपका वाटर लेवल धीरे धीरे घटता है। आप रेड अलर्ट शुरू में कर दो, ब्रेक लगा लोगे, लेकिन आप कोई लगाता नहीं क्योंकि अरे क्या थोड़ा सा पानी घटा, अरे अगले साल ठीक हो जाए, अरे अगले साल ठीक हो जाए, अरे टै, क्रीपिंग डिजास्टर इसे कहा जाता है। पॉपुलेशन भी वही, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ पिरामिड जो लोग समझते हैं, पॉपुलेशन पिरामिड जो देख पाते हैं जो लोग, मतलब कि हाँ मैथमेटिक्स है सर, वो जो आपका जैसे मान लीजिए 2022 वाले हुए थे, उनको समझ में आ गया कि ये बच्चे जैसे जाएंगे वो, यानी वो स्कूल में बच्चे कम होंगे, कॉलेज में कम होंगे, क्योंकि आ-, आसमान से तो नहीं आ रहे ना सर। तो यही समझिए क्रीपिंग डिजास्टर है और इसको ठीक करना इम्पॉसिबल है। क्यों? क्योंकि वुमेन का जो फर्टिलिटी विंडो होता है, ऑप्टिमम फर्टिलिटी विंडो, वो बहुत छोटा होता है। अब इसको मार मेडिकल science से हुलुलू करके कर दिया जाए, अगर आपको 2 के ऊपर चाहिए तो नहीं उसका कोई काम है, 1 मिल जाता है आपको, 30 के बाद 1 मिल जाएगा, 40 के बाद भी 1 मिल जाएगा, इक्का दुक्का एज केसेस में 1 मिल जाएगा, 1 ही मिलेगा।
टू नहीं मिलेगा। आप लोग अपने अगल बगल देखते होंगे कि आजकल कितने हाउस होल्ड्स हैं जहाँ पे सिर्फ एक ही बच्चा, तीन तो आपको इक्का दुक्का खोजने में मिलेगा। और हाँ, हमेशा एक्सेप्शन होते हैं, ये बात समझना होता है, इसीलिए एक्सेप्शन के पीछे मत भागिए, एक्सेप्शन हमेशा मिलेगा, इसीलिए लोग उससे शेयर करते हैं कि वो एक्सेप्शन है, नॉर्मल नहीं है, एक्सेप्शन है, इसीलिए शेयर करते हैं। ये थोड़ा एक दूसरा एक ब्लाइंडनेस आ जाता है कि अरे देखो उसमें हो गया तो सबका वैसा हो रहा है, नहीं जी, वो शेयर उसीलिए हो रहा है, वो पॉपुलर इसीलिए हो रहा है कि वो ऑड है, तो वही समझिए। और एम्प्टी स्कूल जो होता है ना बहुत खतरनाक होता है। जैसे ये दो फोटो डाल रहे हैं, ये जापान का है, और रहा बात की जापान के, तो जापान में बहुत पॉपुलेशन, कुछ नहीं है, वो कब का टैं हो चुके हैं। अब मतलब बोले बीज जो है, यानी कि उनका जो सेक्स क्राइसिस ट्रिगर हुआ था, वो ट्रिगर तो बहुत बड़ा हो गया, आउट ऑफ कंट्रोल किया, कुछ नहीं सुधारे लॉ को, ठीक है, खत्म हुआ। तो अब बात है कि बच्चे घटते जा रहे हैं। ये उनका मटर्निटी वार्ड का फोटो है, लगता है ना चेरनोबिल का, चेरनोबिल का नहीं है सर, ये जापान का है। अब रहा बात ये जापान बाहर दुनिया को दिखाता है टोक्यो, जो उनका मेन में टोक्यो, ओसाका, ऐसे ऐसे चार पांच जगह हैं जो पे खूब पॉपुलेशन है, तो वो दिखाते हुए लगता है कि अरे सब तो बढ़िया है। गाँव वाला एरिया जो था तय हो चुका है। ये बात कर रहा हूँ मैं 2005 की। फिर आप आइए 2010 में, अब जो मीडियम जैसे कस्बा हम लोग कहेंगे, तय कस्बा साफ सर, खत्म सर, कस्बा खत्म हो गया। ऐसे ऐसे करके क्रिप होते जा रहा है सब, धीरे धीरे ये आ रहा है सिटी मारा। इसीलिए बीच में जो जापानीज गवर्नमेंट का अनाउंस किया था ना कि वो पैसा देंगे टोक्यो से बाहर जाने के लिए, कारण वही है कि बहुत ज़्यादा वो धीरे धीरे टक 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 क्रिप डेथ जो है वो आते जा रहे हैं इनके पास। अब बच्चे तो ऐसा नहीं है ना कि आसमान से कर देंगे या आ, मतलब इसलिए बोल रहा है कि फर्टिलिटी विंडो एक बार मिस कर दिए वापस नहीं आता है। जैसे मैं एक बार बाल उड़ा दिया वापस नहीं आने वाला कुदरती तौर पर। अब मार पैसा पो दिया, पैसा आएगा कहाँ से? और ये समझ, और इससे सबसे बड़ा दिक्कत होता है जो बच्चे बचेंगे, जो होंगे, जो वन चाइल्ड पॉलिसी जैसा हम लोग पे इनडायरेक्टली जो लगा रहे हैं, उन पे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस पड़ता है। शुरू शुरू में उन्हें बेबी जैसा, बेबी एम्परर जैसे कहा जाता है, आ, मतलब one child emperor, little emperors, उसके तरह रखा जाता है, हर देश में होता है ऐसा। लेकिन जब वो बड़े होते हैं, और खासतौर पर लड़कों का की बात कर रहे हैं कि वो ज़ीरो टू फाइव तक में उसको पूरा प्यार दिया जाएगा, फिर जैसे स्कूल स्कूल जाएगा, भैया तुम हंड्रेड क्यों नहीं ला रहे हो एग्जाम में? और ये इंडिया की बात नहीं कर रही, ये सब जगह होने लगता है कि भैया तुम हंड्रेड हंड्रेड क्यों नहीं ला रहे हो, फाइव हंड्रेड क्यों नहीं ला रहे हो, भाई तुम ninety nine point nine nine percent क्यों नहीं ला रहे हो? क्योंकि पूरा मतलब फैमिली का फेथ उसी पे पड़ गया ना, दो लोगों का फेथ एक पे पड़ रहा है, दो लोगों का फेथ दो पे भी पड़ता है तो भी थोड़ा बैलेंस मतलब बैलेंस रहता है, दो का चार पाँच पे रहता है। तो ये आप लोग देखते होंगे पहले टाइम में सब लोग एग्जाम के पीछे उतना भाव नहीं देते थे। क्यों नहीं देते थे भाई? चार पाँच तो है, कोई ना कोई कुछ कर लेगा, एक ठो भाई खेत संभाल लेगा, एक ठो क्या हुआ बैंक में निकल, समझ लोग चल रहते थे। मेरे पापा के टाइम में बड़ी बात होती थी, सिक्सटी परसेंट आता था एग्जाम में किसी को, अब मजाक भी नहीं कर रहा हूँ। तो ये आप अपने लोगों से पूछ सकते हैं कि लोग चिल रहते थे क्योंकि भाई चार पांच बच्चे हैं, बैलेंस रहता था और सबको डर था कि भैया डेथ किसी को भी टपका सकता, तो लाइफ जी लेते थे। आयरॉनिकली डेथ के कारण हम लोग लाइफ जी लेते थे। आजकल एकदम उल्टा हो गया है, पता है जिंदा तो रहोगे तो भूंज देते हैं दिमाग, तो वही समझिए। और इसका स्ट्रेस जो है कंटिन्यूसली जो आता है, ये अब आपको जो मिलेनियल्स के मतलब बच्चों निकल रहे हैं उसको दिख रहा है कि भैया लाइफ का कोई मतलब नहीं है। क्यों इतना कुक किया जाए, इतना पक। और रहा बात वन चाइल्ड में दिक्कत ये भी होता है कि वो इमोशनली ग्रो नहीं कर पाते, क्योंकि भाई बहन नहीं है ना, भाई बहन आपके साथ ज़्यादा टाइम रहते हैं, दोस्त दोस्त कितना रहेंगे। और रहा बात आजकल तो वो भी देखने को कम मिलता होगा, आप लोग में से कितने लोग देखते होंगे कि बच्चे हैं, बच्चों का झुंड खेल रहा है सड़क पे, या जैसे बालू में हम लोग कासल वसल बनाते थे, वो कितना देखने को मिलता है। तो वही वो लाइफ से वो थोड़ा एक कड़वाहट आ जाए, जो आप लोग देखते होंगे ट्विटर पे, इंस्टाग्राम पे, जो काफ़ी सब बच्चे हैं, लोग जो आते हैं, कैसा कैसा चीज़ लिखते हैं कि इस लाइक भाई तो वो लाइफ से इतना उठ, वो उस शहर में रहे हैं। और वही समझिए वीक माइंड क्रिएट होता है, वीक माइंड क्रिएट होता है कि भाई, और रावत ब्लेम भी नहीं किया जा सकता ना, उन्होंने देखा क्या है, उन्होंने लोगों के साथ डील करना सीखा नहीं, क्योंकि भाई बहन नहीं थे। बड़ा फैमिली तो छोड़ दीजिए, वो एक में ही रहते थे, और 99% केस में डिवोर्स फैमिली से आए हैं, तो उनको फैमिली का मतलब नहीं पता, सिंगल रहे हैं, जो साइकोलॉजिकल डैमेज लेके वो आगे बढ़ रहा है अडल्ट लाइफ में, वो अडल्ट लाइफ में बेयरली परफॉर्म कर पाएंगे। तो यही समझिए Tragedy सबको तबाह कर देगा, सिवाय एक को छोड़ के, एक का तीन चल रहा है, बाकी सबका बहुत कम चल रहा है। जैसे एक एग्जांपल देना कि जैसे काफ़ी लोगों का है इल्यूजन कि आबादी से पोल्यूशन होता है। कतार का, कतार का जैसे ओपेक नेशंस है ना, उनका पर कार्बन फुटप्रिंट बहुत ज़्यादा है, बहुत बहुत, वो यूरोप से ज़्यादा बाय the way. क्यों है? आबादी तो बहुत कम है, फ्री का तेल मिल रहा है ना, क्यों, क्यों सोचेगा कोई? तो ये समझना बहुत ज़रूरी है, पोल्यूशन का आबादी से कोई लेना देना नहीं है। और रहा बात की प्रॉब्लम है ना, बहुत अच्छी बात है, सॉल्व कीजिए, भागिए नहीं। और क्योंकि भागने का ऑप्शन नहीं है, देयर इज़ नो ऑप्शन, हर किसी को, हर लिविंग क्रीचर को टू पे ऊपर रहना पड़ेगा, नहीं रहेंगे समय बोलेगा बेटा तुम्हारा टाइम खत्म। तो यही Tragedy है। ये बहुत बहुत आयरॉनिक बात है कि आज की दुनिया इस तरह की Tragedy, क्योंकि हमारे इसका भी कोई डेटा नहीं है। लोग पूछते हैं कि सर क्या होगा साउथ कोरिया का जब ये डेथ फाइनली हिट कर जाए, किसी को नहीं पता। आज तक कभी ये स्टुपिडिटी नहीं हुई कि लोग टैं हो गए, क्या कोई डिजीज़ आया, क्या कुछ हुआ, नहीं सर, सबको करियर पड़ा था, इसलिए करियर का झुंझुना बजाओगे। इसलिए, इसलिए बोलता हूँ सोना का कोई वैल्यू नहीं है जब तक आप उसे खर्च नहीं कर सकते। और खर्च करने के लिए लोग होने चाहिए, आप किसी पे खर्च करोगे ना, खुद पे एक दो ट्वेंटी, मतलब कि ट्वेंटी टू थर्टी बहुत अच्छा लगता है अपने पे खर्च करने, बाद में मज़ा नहीं आता है। अपने किसी भी फ्रेंड से पूछिए जिनका थोड़ा सा पैसा, वो बोलेंगे भाई दूसरों पे करना मज़ा आता है, चाहे वो बीबी हो बच्चे अपने परिवार में, लेकिन मज़ा आता है उसमें कि भैया बच्चा कुछ बोल रहा है, अरे लो यार अपना बच्चा है लो तुम, उसमें फील आता है, इसमें नहीं आता वो मैंने घड़ी देख ली मैंने खरीद लिया, उसमें नहीं आता। और बाय the way शादी ना करें, अपने नज़दीकी <laughs> फैमिली कोर्ट में जाए, इसीलिए मैं मना करता हूँ। और ये जहर उसी का है, मतलब फैमिली कोर्ट में जहर डाला जा रहा है, वो जहर फैलते जा रहा है और फैमिली यूनिट तबाह हो जा रही है, उसके बाद साइड इफेक्ट्स हो रहा है। तो ये Tragedy है, बट क्या कर सकते हैं। मैं ग्लोबल वार्मिंग सॉल्व कर सकता हूँ, इसे नहीं सॉल्व कर सकता। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन Overpopulation का जो मिथ है। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने मिला, कुछ समझ में आया। अगर ऐसा है लाइक कर दे, दोस्तों शेयर कर दे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक दबा सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चलो कितना नापसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कमेंट लिखे, मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।